जय हिंद दोस्तों, आज बड़ी दुखद सूचना है मेरे पास। कल शाम के धुंधलके में that means second of June Orissa के बालासोर नामक जगह में एक बड़ी भीषण ट्रेन दुर्घटना हुई है, जिसका नतीजा है कि आज अभी रिकॉर्डिंग होने तक 290 से ज्यादा लोग खत्म हो चुके हैं और 1000 के आसपास लोग हॉस्पिटलाइज हैं। और मैं बताऊं कि ये संख्या अभी बढ़ सकती है। घटना तो वाकई बेहद दुखद है। यह कहना तो बेमानी होगा कि रेलवे की अक्षमता है, क्योंकि रेलवे लगातार अपने आप को एक्सपेंड कर रहा है, हम लोग देख रहे हैं इन चीजों को। बट अभी कुछ समय पहले जब रेलवे के मंत्रीगण अनाउंस कर रहे थे कोच में घुस करके दैट anti-collision डिवाइस है ना, तो प्रश्न तो होता है कि क्या वो anti-collision डिवाइस लगाई गई थी, या फिर क्या ट्रेन के मॉडर्नाइजेशन के साथ-साथ सुरक्षा संबंधी एहतियाती कदम उठाए जा रहे हैं। हो सकता है कि कमी हमारी भी हो कि हम हादसों के बाद भूल जाते हैं, और अगर ये प्रश्न चिन्ह उठाए गए होते ना, तो यकीन मानिए इस तरीके के हादसों से बचा जा सकता है। मुद्दा किसी को दोषी ठहराने का नहीं है, बट एक चीज तय है कि उस परिधि में जहां पर यह एक्सीडेंट हुआ है, उसके 30-40 किलोमीटर के भीतर रेलवे की जितनी भी टीम थी ना, those are responsible. Maybe signal fail हुआ हो, मे बी जो ट्रैक चेंजिंग सिस्टम है वो गड़बड़ हुआ हो, लेकिन रेलवे के हर सिस्टम में काउंटर चेक होता है ना, तो हम लापरवाही के उस एंगल से हम, हम इनकार नहीं कर सकते। बावजूद उसके छानबीन हो रही है, रहस्य मालूम पड़ेंगे। आ, उन सभी लोगों को जिन्होंने अपने परिजनों को खोया है, जिन्हें कोई भी तकलीफ हुई हो, हमें यकीन दिलाना होगा कि समूचा देश उनके साथ में है। फिर मिलेंगे आपसे, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।